गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम उत्तर प्रदेश में पार्ट नंबर दस नया पाठ शुरू करने जा रहे हैं, प्रदेश के उद्योग धंधे। इससे पहले हमने हमारे प्रदेश की कृषि के बारे में पढ़ा था कि हमारा जो प्रदेश है वो कृषि प्रधान है। यहाँ बड़ी संख्या में लोग कृषि कार्य में लगे हुए हैं। कृषि के अतिरिक्त प्रदेश में और भी छोटे बड़े कुछ उद्योग धंधे हैं। हमारे राज्य में जो उद्योग धंधे हैं उन्हें मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, कुटीर उद्योग और बड़े या मध्यम श्रेणी के उद्योग। आज हम कुटीर उद्योग के बारे में जानेंगे, कुटीर उद्योग क्या होते हैं। कुछ परंपरागत उद्योग जो घरों या उसके आसपास से संचालित किए जाते हैं, यह किसी निश्चित स्थान या समाज में कई पीढ़ियों से चले आ रहे होते हैं। इसमें आठ या दस व्यक्ति कार्यरत रहते हैं। इस प्रकार के अधिकतर उद्योग उपनगरीय या ग्रामीण क्षेत्रों में ज़्यादा फैले होते हैं। इनकी स्थापना में कम लागत लगती है। इनके उत्पादन की खपत भी आसपास के क्षेत्रों में ही हो जाती है। इनके इन्हीं इन्हीं जिनकी उपज आसपास के क्षेत्रों में हो जाती है, उन्हें ही हम कुटीर उद्योगों के नाम से जानते हैं। इन उद्योगों में जैसे बीड़ी बनाना या गुड़ बनाना, मधुमक्खी पालन करना, मुर्गी पालन करना, दरी बनाना या हस्तनिर्मित कागज़ बनाना, खिलौने बनाना, ये सब उद्योग धंधे इसमें शामिल हैं। इन्हें परंपरागत उद्योग भी कहते हैं। इनके संचालन में छोटी छोटी मशीनों का उपयोग किया जाता है। ये उद्योग प्रदेश में अनेक स्थानों पर फैले हुए होते हैं और कल हम बड़े उद्योगों के बारे में जानेंगे।